हेलो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Power Sector के दिग्गज stock Tata Power company limited के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 197.65 इसकी करंट प्राइस चल रही है और फ्राइडे दिन लगभग हमें जो है 5% से भी ज़्यादा इसमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 298.05 है और इसका 52 वीक लो 190 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने एंजल वन में लॉगिन कर लिया है। टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम में जो है हमने इसको सेट कर लिया है। देखिए दोस्तों, स्टॉक में जो है 190 से लेके 200 का यानी कि 10 पॉइंट का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो है बन चुका है, क्योंकि स्टॉक अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से हमें ऊपर की ओर बाउंस करते हुए स्टॉक दिखाई दे चुका है। अभी एग्जैक्टली स्टॉक को अगर आप देखेंगे तो 196 के लेवल पर कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ये वाला जो जोन रहेगा हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि स्टॉक पहले भी मल्टीपल टाइम ऊपर यहाँ से गया है तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी कि यहाँ से अगेन हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल सकता है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं बाइंग साइड में, तो आप यहाँ से कोई एक बुलिश कैंडल बनने दीजिए। बुलिश कैंडल बनने के बाद में ही आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करें और इसके नीचे का छोटा सा एसएल लगाकर ही आप इसमें जो है एंट्री आपको प्लान करनी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं टिकर टेप वेबसाइट पर, वहां से बताता हूँ आपका इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, आरओई वर्सेस एफडी रेट की बात करेंगे तो स्टॉक में जो है बैंक एफडी रेट से भी अच्छे रिटर्न जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं। डिविडेंड रिटर्न की बात करेंगे तो स्टॉक में बहुत ही अच्छा अट्रैक्टिव डिविडेंड भी देखने को मिलता है। Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone, मतलब यहाँ से एंट्री प्लान कर सकते हो क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाएं लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या स्विंग ट्रेड के लिए, तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री बनानी होती है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। <clears throat> जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन से अगर हम देखेंगे 2022 को, तो यहाँ पे हमें जो है रेवेन्यू और प्रॉफिट में बहुत ही अच्छा जंप देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो इसके लिए जल्दी स्टॉक में हमें ऊपर के लेवल भी अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहे। और अभी तक आपने एंजल वन में भी डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। 19 एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 42% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि ठीक ठाक सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। अबव 60% अगर ये सलाह होती तो हम उसको अच्छी, काफी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते थे। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे एंजल वन मोबाइल एप्लीकेशन में।
दोस्तों अब हम आ चुके हैं हमारे एंजल वन मोबाइल ऐप में। यहाँ पे सिंपली हमें वॉच लिस्ट में आ जाना है। जैसे हम यहाँ पे वॉच लिस्ट में आ जाएंगे, यहाँ पे आपको ऊपर के साइड में सर्च बॉक्स दिखाई देगा। सर्च बॉक्स में यहाँ पे हमें जो है कंपनी का नाम सर्च करना है। जैसे कि हमें जो है टाटा पावर का देखना है तो हम यहाँ पे टाटा पावर टाइप कर लेंगे। जैसे आप यहाँ पे टाटा पावर टाइप करोगे, यहाँ पे आपको स्टॉक का नाम दिखाई देने लगेगा। हम यहाँ पे जो है कैश में डिस्कस कर रहे हैं तो हम यहाँ सिंपली एनएससी को यहाँ से ऐड कर लेते हैं। अभी देखिए टाटा पावर का एनएससी का जो है स्टॉक एक्सचेंज का हमारे यहाँ पे ऐड हो चुका है। अभी जो है यहाँ पे आपको इसके अगेन उसके ऊपर टाइप करना, टैप करना है। जैसे आप उस पर टैप करोगे, यहाँ पे आपको चार्ट भी देखने का ऑप्शन इन्होंने दिया है। अगर आप मोबाइल स्क्रीन में चार्ट भी देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे सिंपली टैप करके इसका मोबाइल स्क्रीन में भी आप जो है चार्ट देख सकते हो। अभी अगर आपको स्टॉक को बाय करना है तो आप यहाँ से डायरेक्टली बाय भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि स्टॉक को सेल करना है तो यहाँ से डायरेक्टली आप स्टॉक को सेल भी कर सकते हो इंट्राडे के लिए। अभी देखिए यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे बाय पे टैप करेंगे। आपको यहाँ पे क्वांटिटी सिलेक्ट करना है। जैसे आपको अगर से मान लीजिए थर्टी क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे थर्टी क्वांटिटी एंटर कर लेंगे। अगर आपको लिमिट में बाय करना है, मतलब आपकी मनपसंद प्राइस पे बाय करना है तो आप लिमिट में रखेंगे। अगर आपको मार्केट रेट में बाय करना है, मतलब कि करंट प्राइस जो चल रही है उस पर, तो आप बाय मार्केट रेट पे इसको सिलेक्ट कर लेंगे। अभी देखिए यहाँ पे जो है इंट्राडे का इन्होंने दिया है, डिलीवरी का भी दिया है। अगर आप स्टॉक को जो है ओवरनाइट के लिए होल्ड करना चाहते हैं, मतलब एक दिन से ज़्यादा के लिए होल्ड करना चाहते हैं, तो आपको डिलीवरी में जो है उसको बाय करना पड़ेगा। सिंपली हम यहाँ पे बाय पे टच करके अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ educational पर्पज़ के लिए बनाई गई है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।